करेला की मसाला वाली सब्ज़ी बनाते हैं, जो बनाने में बहुत आसान है, खाने में बहुत स्वादिष्ट लगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अढ़ाई सौ ग्राम करेला को धोकर काट लिया है। काटने के बाद उसे एक साइड में रखते हैं, मसाला रेडी करते हैं। मसाला के लिए लहसुन पाँच से छः जावा, एक चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा, चार से पाँच काली मिर्च, प्याज एक काट कर डालेंगे। आप चाहे तो टमाटर भी डाल लें, नहीं तो स्किप कर लें। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर। पानी डालकर अच्छे से मसाला पीस लेंगे। मसाला पीसने के बाद कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और करेला जो काट कर रखे थे उसे डालकर फ्राई करेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है, इसे चलाते रहें। चलाते हुए फ्राई करें, थोड़ी थोड़ी देर पर छोड़ दें तो वो बहुत जल्दी इसका कलर चेंज हो जाएगा और वो थोड़ा थोड़ा कड़ा हो जाएगा तो फ्राई हो जाएगा। ये देखिए तीन से चार मिनट हो गए हैं, इसका कलर धीरे धीरे चेंज होना शुरू हुआ है। अब हम लोग चार से पाँच मिनट तक इसे लगातार फ्राई करेंगे तो इसका कलर पूरी तरीके से चेंज हो जाएगा और इसका क्रिस्पी भी हो जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से अब हम लोग इसे निकाल लेते हैं। निकालने के बाद आगे का प्रोसेस करते हैं। ये देखिए इसे निकाल लिए हैं। अब हम लोग कढ़ाई में थोड़ा सा और तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तो पचफोरन डालकर चटका लेंगे। पचफोरन के चटकने के बाद जो मसाला पीसे थे उसे डालकर हम लोग भुनेंगे। तीन से चार मिनट तक मसाला को लगातार चलाते हुए भूनना है। बहुत ज़्यादा मसाला भूनना नहीं है क्योंकि सरसों लहसुन की मसाला अगर है तो उसे बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं होती है। तीन से चार मिनट तक भूनने के बाद हम लोग इसमें स्वादानुसार नमक, थोड़ा सा टेस्टी टेस्टी बनाने के लिए आमचूर पाउडर, आप चाहे तो अचार या कच्चा आम मिलता है उसे भी पीस कर डाल सकते हैं, उससे भी उसका स्वाद बहुत अच्छा हो जाएगा। आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैंने डाला है कलर के लिए। अब इसे चलाते हुए दो मिनट तक और भून लेंगे। कुल मिला के चार से पाँच मिनट तक हम लोग मसाला को भुने हैं। बहुत अच्छा से मसाला भुना गया। अब हम लोग एक कटोरी के लगभग इसमें पानी डाल देते हैं। पानी डालने के बाद चला लेंगे और इसे बॉयल होने देंगे। जब तक बॉयल नहीं हो जाता है तब तक वेट करेंगे। ये देखिए थोड़ा थोड़ा बॉयल हो, बॉयल होने लगा है। अब हम लोग करेला जो फ्राई करके रखे थे उसे हम लोग डाल देंगे। डालने के बाद चला लेंगे। ढक्कन बंद करके हम लोग कम से कम चार से पाँच मिनट तक धीमी आंच पर इसे पका लेंगे। ये रस भी सूख जाएगा और इसका पूरे तरीके से करेला पक भी जाएगा। देखिए कुछ इस तरीके से वो लगेगा। अब करेला की सब्ज़ी बन के रेडी हो गया है। आप अपने मनपसंद डिश के साथ इंजॉय करिए। खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है, बनाना बहुत आसान है। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कर दें। Thanks for watching.